हेलो बच्चों, आज हम जानेंगे संज्ञा के बारे में, आपका जो है लेसन फोर। तो चलिए जानते हैं संज्ञा किसे कहते हैं। संज्ञा को इंग्लिश में नाउन कहते हैं। तो चलिए जानते हैं संज्ञा क्या है। किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे राम, रहीम, ब्राह्मण, पश्चिम सागर आदि। अब चलिए देखिए, जैसे व्यक्ति में कोई भी इंसान हो गया उसका नाम हो गया, प्राणी में जानवरों के नाम, वस्तु में कोई भी सामान आप उपयोग करते हैं उसका नाम होता है, तो वो नाम हमारा संज्ञा है। स्थान में कोई भी जगह, किसी राज्य, किसी देश विदेश के नाम हो गए। भाव में भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। ठीक है, तो आपने जान लिया, इसे हम इंग्लिश में नेमिंग वर्ड्स भी कहते हैं। चलिए अगला भी, अगला हम देखते हैं क्वेश्चन, संज्ञा के भेद, काइंड्स ऑफ नाउन। संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तो संज्ञा के कुल पांच भेद होते हैं और मूलतः आपके तीन भेद होते हैं। पांच भेद में ये पांचों नाम है: व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। और मूलतः में आपके तीन होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, व्यक्तिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं प्रॉपर नाउन। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान बोध हो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे रवि दिल्ली में रहता है, रामायण एक धार्मिक बुक है, ग्रंथ है, ठीक है, ताजमहल सुंदर है। तो यहाँ पर रवि एक विशेष व्यक्ति का नाम है, रामायण आपका एक विशेष ग्रंथ है, ताजमहल विशेष इमारत है। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, जातिवाचक संज्ञा, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं कॉमन नाउन। जातिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? जिस संज्ञा शब्द से एक ही जाति के सभी व्यक्ति, वस्तुओं या स्थानों का बोध हो उसे हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे घोड़े दौड़ रहे हैं, बच्चों ने पौधे लगाए। यहाँ पर घोड़े और पौधे शब्द अपनी संपूर्ण जाति का बोध करा रहे हैं। घोड़े जानवर जाति का बोध करा रहा है और पौधे वनस्पति जाति की ओर संकेत कर रहे हैं। तो अगला क्वेश्चन हम फिर देखते हैं। चलिए देखते हैं भाववाचक संज्ञा, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। किसे कहते हैं? जिस संज्ञा शब्द से किसी व्यक्ति या पदार्थ के गुण, दोष, अवस्था और भाव का बोध हो उसे हम भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे वह अपने मोटापे से परेशान है, उसकी मुस्कुराहट देखो, तो वह अपने मोटापे से परेशान है, तो ये मोटापा आपका क्या है? भाववाचक शब्द है। मुस्कुराहट देखो, उसकी मुस्कुराहट देखो, तो ये मुस्कुराहट भी आपका हो गया भाववाचक संज्ञा। तो अब इस तरह से हम भाववाचक में लंबाई भी हमारी आ जाएगी और नम्रता, मिठास, चाल, ये सब हमारा क्या, ईमानदारी, ये सब हमारा भाववाचक संज्ञा है। चोरी।
ठीक है, तो ये सब भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा उसे भी हम कह सकते हैं जिसका हम ए, जिसे हम गिन नहीं सकते, छू नहीं सकते, लेकिन हम उसे अनुभव कर सकते हैं, एहसास कर सकते हैं। ये भी हमारा भाववाचक, जो आपको, जो आप एहसास करें वो भी आपकी भाववाचक संज्ञा में आएगा। समूहवाचक संज्ञा जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं कलेक्टिव नाउन, किसे कहते हैं? जिन संज्ञा शब्दों से प्राणियों अथवा वस्तुओं के समूह का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे जंगल में शेरों का झुंड है, सेना के जवान परेड कर रहे हैं, तो ये भी आपका क्या है, मतलब समूहवाचक संज्ञा है। समूहवाचक संज्ञा मतलब यहाँ पर है आपका झुंड, सेना, आप भीड़ भी कह सकते हैं, बाजार भी कह सकते हैं, सभा हो गई, दल हो गया, संघ हो गया, गुच्छा हो गया, ये सब आपका मेला हो गया, प्रदर्शनी हो गई, रैली हो गई, गिरोह हो गया, ये सब आपका समूहवाचक संज्ञा है। इस तरह से हम देखेंगे द्रव्यवाचक संज्ञा किसे कहते हैं। तो जो संज्ञा शब्द किसी धातु या पदार्थ का बोध कराते हैं उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे हम यहाँ पर देखते हैं हीरा बहुमूल्य धातु है, तो हीरा आपका द्रव्यवाचक संज्ञा है। सोने के आभूषण बनाए जाते हैं, तो सोना भी आपका क्या है, द्रव्यवाचक संज्ञा है। इस तरह से द्रव्यवाचक संज्ञा में हम मतलब ऐसी वस्तुओं को लेते हैं जिसे नापा तौला जा सके। आप इस तरह से भी परिभाषित करते कर सकते हैं, जिस शब्दों से किसी धातु, द्रव्य या ऐसी वस्तुएं जिसे नापा तौला जा सके वही हमारा द्रव्यवाचक संज्ञा है। जैसे दूध, दही, चांदी, लोहा, लकड़ी, पानी, तेल, पीतल, तांबा, तेजाब आदि, ये सब आपके द्रव्यवाचक संज्ञा है। अब आपने पढ़ा संज्ञा क्या है, संज्ञा के कितने भेद होते हैं, मूलतः तीन भेद होते हैं, कुल पांच भेद होते हैं। अब इस तरह से आप इस वीडियो को देखिए और उसको नोट्स बनाकर नोट करिए। अब प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। अगली वीडियो में फिर आपसे मिलते हैं और सभी संज्ञा जितने प्रकार के संज्ञा है, भेद हैं, उसके हम एग्जाम्पल आप लोग को बताएंगे, किस तरह से हम पहचान सकते हैं कि कौन सी संज्ञा है। ठीक है, तब तक के लिए आप इसे नोट करिए और याद करिए। Thanks for watching.